इसी के साथ हकीम साहब जी कॉलर जुड गए हैं बात कर लेते हैं, जी नमस्कार, स्वागत है आशा जी आपका मेरी लड़की है, 13 साल की उसके बहुत हाथ में गर्ब पसीना और पायर में बहुत पसीना आजागा है पसीना आता है हाथों में बाल पतले हैं पसीना आता है उसको लिखने के टाइम पेपर के टाइम बहुत तकलिफ होती है ठीक है जो दिए इन दोनों बिमारियों के लिए एक आसान इलाज है और वो यह है कि नारियल पानी तो आप जानते है रोज़ाना एक नारियल पानी खरी दिये और उसके पानी में आदा ग्राम आदा ग्राम आप समझ लेजे कि इसे दो चुटकी दो चुटकी गौन मौरिंगा मौरिंगा का गौन कहते हैं इसे मुश्किल से मिलता है जरा तो गौन मौरिंगा दो चुटकी मिलाके रोजाना पिलाया करिए अगर ये अमल आप लगातार दो वहीने करते हैं तो उनके बालों का ठीक होना और उनके पसीने की शिकायत का ठीक होना मुम्किन है चलिए तो ये आप उपचार कर लीजेगा बिल्कुल आपको लाभ मिलेगा हकीम साहब जो महिलाएं घर में रहती हैं जो बाहर नहीं जाती है तो उनका जो वजन है वो बढ़ता ही जाता है चाहे वो घर का काम भी क्यों न करती हो तो ऐसा क्यों होता है सबसे पहले तो आपसे कारण जाना चाहूंगी इसके साथ साथ देशी नुस्के भी जाना चाहूंगी कि वो घर बैठे बैठे अपने को तंदृस्त कर सके चुस्त कर सके अधिकी लगातार ये बात देखने माई है कि महिलाओं का वजन पुर्शों के मुकाबले थोड़ा ज़्यादा बढ़ता है क्योंकि वो एक दाएरे में रहती है और उसके अलावा ये कि चर्बी बनाने का माद़ा उनमें बहुत ज़्यादा होता है अचा अगर वो इस तरह अपना ख्याल लगए कि एक घंटा किसी भी तरह पैदल चले चाहे अपने घर में ही चले चाहे अपनी घर की चछत पर चले या सड़क पर या पार्क में और आदा आदा घंटा करके दो बार चले या ज़्यादा सहत अच्छी है चला नहीं जाता तो पन्दा पन्दा मेंट करके चले तो इससे हमारे जिसम में एक्टिव होता है और ये जो चर्बी है वो बर्न होती जलती है और अगर और इससे भी अच्छा कुछ करना है तो पांच बार खूब गरम पानी जितना आप पी सकते हैं पांच बार या उससे ज्यादा गरम पानी पीए ये सब घरेलों उसके हैं और अगर इससे भी आपको इसमिनान नहों तो आधा चमच जीरा और एक चमच धनिया देर से दो गिलास पानी में उबा लिए और जब ये आधा उबलते उबलते चल जाए तो इसे पी लीजे आप तो ये भी वज़न कम करने का बहतरी नस्खा हो सकता है चले यसी के साथ कॉलर जुड़ गए हैं बात कर लेते हैं पंकज हैं महराश्र से हमारे साथ सवागत है आपका पंकज जी सवाल कीजिए कब से है या आपको बीवारी यह मतलब बिटर्म के नहीं है लेकिन पिजले साल हो आता है और अबारी स्थन्डी के जिनों में जाना होता है कि महारास का तो माहौल ऐसा है कि वहां बीमार आदमी हो जाता है ऐसा मौसम रहता है महां समंदर का इलाका है और यह अच्छा नहीं है और वो भी इस वक्त में जब हम कोरोना के जंग लड़ रहे हैं तो यहां पर चीके खांसी बलगम वाला आदमी बहुत अहतियाद करें और जोशांदे आते हैं रोजाना एक जोशांदा पिया करिए सब कंपनियां बनाती है जोशांदे और अगर इसका मुस्तकिल इलाज चाहिए तो देखिए एक माजून आती है माजून आर केर माजून आर केर यह एक पेस्ट है एक चैटन कहते हैं वहां पर महारास में इसको ए एक चम्मा सुबह निहार मों गरम पानी सखाया करिए एक चम्मा शाम को अगर पांच-छे महीने लगातार खाते हैं तो आपका ये रोग मुस्तकिल तोर पर ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है केरन गौालियर से हमारे साथ स्वागत है आपका केरन हकीम साब इनका सवाल शायद आप तक पहुँच गया है बहुत सीधी है आप देखिए आप जवाब सुनिए अपना सवाल का जवाब सुनिए आपका पेट बढ़ गया है और खुजली होती है ठीक है न यही तो एक नस्खा और दो काम करेगा आपके लिए जीरा आदा चमच या उस से कम लीजे धनिया एक चमच और एक चुटकी में जितना आपके आए खाने वाला सोड़ा ये मिलाईए दो गिलास पानी में और इसे उबालना शुरू करिए और जब ये आदा उबल के जल जाये तो इसे रोज एक बार पिया करिए और इसका जो बचा हुआ फुजला बचे ना तो उसको फैकना नहीं ये सुबह को उबाल के पीना फिर इसी को शाम को उबाल के पीजे आपका पेट भी ठीक होगा और आपका खुजली होने भी ठीक हो सकती है अगले कॉलर है हमारे साथ राकेश बारा बंकी से स्वागत है राकेश आपका हाद आप जी सवाल कीजिए हम हमारे बिमारी है पेचैनी पर ही रहती है ज्यादा कई सार से पेचैनी रहती है ब्रेट पेशर चेक कराया ब्रेट पेशर जी आप पहले टीवी का वॉल्यूम कम कीजिए तब ही आप अच्छे से सुन पाएंगे सवाल कीजिए एक बार दुबारा से हकीम सहाब इनको बेचैनी रहती है ये टीवी के माद्यम से हमें सुन रहे हैं शायद इन तक आवाज नहीं पहुँच पारी जो देखें ब्रेट पेशर अगर आपको नहीं है तो इसका इलाज अलग है और ब्रेट पेशर है तो इसका इलाज अलग है ब्रेट पेशर है तो ब्रेट पेशर के लिए दस लेसन के पीस रोज आना पांच सुबा पांच शाम निवाले में रखकर चबा के खाये और अगर वैसे बेचे नहीं होती है प्रेट प्रेशर की शिकायत नहीं है तो एक आवले का मुरबह मुरबह आवला आता एक आवले का मुरबह एक चान्दी के वर्क में लपेट कर रोजाना नहार मुँ साधे पानी से खाई है और फिर आप कॉल करते रहें अगर तफसील से बात हो जा जिन लोग बात नहीं कर पाते पहली बार करते तो परिशान हो जाते तो किसी और के जरीए भी अपना सवाल हम तक पहुचा सकते है तो बिलकुर दरश को देखे परिशान बिलकुर नहीं होना है लेकिन एक बात का आप लोग ध्यान जरूर रखिए तो टीवी का वॉल्यूम कम करके बात कीजिए और कॉपी पैन लेके जरूर बैठिए एक एक नुस्का जो आप लोगों को हकीम साहब यहाँ पर बताते हैं वो आप नोट डाउन कर लिजे और वो सब भी चीजे आपको फॉलो करनी है फिर देखे गा दीरे-दीरे कैसे आप लोग स्वस्थ हो जाते हैं इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर हमार साथ जुड़ गए हैं जी नमस्कार अमन असलाव अलेकूम जी जी गालिस्था सवाल कीजिए सवा में चीजे आती है और सोते टाइम खर राटे आती है इसका कोई इलाज हो आपके पास तो बताईए देखे चीजे अगर आपको काफी दिनों से आ रही है सालों से अगर आप परिशान है इस वक्त चीजे बहुत खतरनाक है इसका मस्तकिल इलाज कर सकते है वक्ती इलाज के लिए जो शांदा ले जो शांदे आते है सारी कंपनिया बनाती है हमनी बनाते है जो शांदा रोजाना एक उबाल के पीए एक सुबह जो शांदा उबाले उबाल के पीले उसी को रखें शाम तक शाम को फिर उबा लें वो पी लिया करें अगर ये अभी आना शुरू हुआ अगर सालों से आती हैं तो मस्तकिल तोर पर आपको इलाज करना पड़ेगा माजून आर केर सुबा शाम नहार मूँ और रात को सोते वत गरम पानी के साथ या चाय के साथ आप लेंगे तो आपको फाइदा मुम्किन है लेकिन चार-पांच महीने लगातार लेना होगा और इस वक्त आप इन पर कंट्रोल करिए कि कोई जो हवा चल लए है वबा चल लए बीमारी चल लए है उसमें यह सिम्टम बहुत खतरनाक है नेक्स्ट कॉलर है मधू हैदराबाद से हमारे साथ वागत है मधू आपका जी तेज अवाज में बात कीजिए जी एक बात फिर से सवाल कीजिए और तेज अवाज में बोली आप तक शायद हमारी अवाज नहीं पहुँच पा रही है और आपके अवाज भी हम ठीक से नहीं सुन पा रहे हैं तो थोड़ा रेंज में आके बात कीजिए सवाल दुबारा दोराईए पिंपल्स होते हैं इनको अच्छा पिंपल्स का पाबलम अक्सर महिलाओं को या कम उमर के बच्चियों को होता है पिंपल्स के लिए एक बहुत अच्छा नस्का है और वो यह है कि आप गॉन मौरिंगा लें गॉन मौरिंगा वड़ी मुश्किल से मिलता है महंगा भी होता है दस बारा रूपे रोज की खुराक पड़ती है वैसे खुराक के हिसाब से सस्ता होता है आदा गिराम सुबा आदा गिराम शाम पानी के साथ लेना शुरू करें और दो तीन महिने तक लें ताकि यह हमेशा के लिए आपकी परिशानी ठीक हो सके आप लोग जब कारेक्र में कॉल करते हैं तो टीवी का वॉल्यूम प्लीज कम कर दीजे म्यूट कर दीजे क्योंकि आप हमारी बात नहीं सुन पाते हैं और फिर देखेगा दर्श को समय का यहां पर आभाब होता है बहुत सारे कॉलर्स होते हैं जो लगतार बात करना चाहत आप से तो आप सभी से अनुरोध करना चाहूंगी टीवी का वॉल्यूम कम करके ही हमसे संपर्क सादिये आईए बात करते हैं नेक्स्ट कॉलर से हमारे साथ इरफान अली है बरेली से स्वागत है आपका सबसे पहले तो आप टीवी का वॉल्यूम कम कीजिए जी सवाल कीजिए अपना जी जी फरमाईए मैं सुन रहा हूं तर यह सब मेरा यूरिक आसिड गुटने में दर्द कमर में जोडों में दर्द मौंडे में दर्द कहीं भी दर्द है जोडों में तो एक राव मैटेरियल मिलता है काला गॉन्द, इसको आसान जबान में कहते हैं काला गॉन्द, हम लोग कहते हैं गॉन्द सिया, यानि काला गॉन्द, ये ब्राउन कलर का होता है, जायके में बहुत कड़वा होता है, थोड़ा बड़ा होता है, एक ही गॉन्द है जो कड़वा होता है, उसे गॉन्द सिया कह के बराबर आसानी से बन जाती है हलका सा पानी मिलाएंगे तो बन जाएंगे यह पाउडर ही खा लें तो आदा गिराम सुबह नाश्टे के बाद आदा गिराम शाम को दूद्ध पानी या जूस के साथ काफी कड़वा होता है अगर यह 100-200 गराम गौन आप लें तो ऐसा तज लीफ है जाती रहती है नेक्स कॉलर है सचिन MP से हमारे साथ सचिन स्वागत है आपका जी सवाल कीजिए नमस्कार जादर पीठ दर्द बहुत जादा रहता है ठीक है लाइन पहे हैं तो उमर भी बता दीजे एज मम्मी की बताईए एक बड़ दुबारा बताईए एज 35 कमर दर्द में एक दुनिया की ऐसी दवा है जो ज्यादा तर लोग को फायदा करने ते एक रो मैटेरियल दो रो मैटेरियल है देखिए अस्वा गंधा आपने सुना होगा बहुत मशूर बूटी है नहीं तो आप सच करेंगे अस्वा गंधा तो सामने आजाएगे लंबी लंबी डंडिया होती है अस्वा गंधा आप सो ग्राम ले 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 और अलसी सो ग्राम ले ले और गॉंसिया सो ग्राम ले ले इन सब को खूब बारिक पाउडर बना ले गॉंसिया मुश्किल से मिलता और नकली भी क आफी मिलता है तो असली लेना कड़वा होता है बहुत कड़वा होता है कुछ जादा ही कड़वा होता है अब इसके जब पाउडर बना ले तो ये दो चुटकी एक चुटकी पर ये दो चुटकी जितना आए आपकी मम्मी के चुटकी में दो चुटकी सुबा दो चुटकी द टेरियल खतम होने से पहले पहले आपकी मम्मी का फाइदा होना मुम्किन है